Paratrooper Sonam Tshering Tamang, दी चौथी बटालियन पैराशूट रेजिमेंट, विशेष बल। 4 अप्रैल 2020 को Paratrooper Sonam Tshering Tamang विशेष बल डिटैचमेंट का हिस्सा थे, जिसे घुसपैठ करने वाले आतंकवादियों के दस्ते को रोकने और खत्म करने के लिए केरन क्षेत्र जम्मू कश्मीर में हेलीकॉप्टर से उतारा गया था। पांच घंटों से ज्यादा समय तक कमर तक बर्फ में चलने के बाद टुकड़ी ने सफलतापूर्वक आतंकवादियों के साथ संपर्क स्थापित किया। एकदम नजदीक से गोली चलने के परिणाम स्वरूप दोनों दस्ता कमांडर सूबेदार संजीव कुमार और पैराट्रूपर अमित कुमार गोली लगने से जख्मी हो गए और शेष दस्ते से उनका संपर्क टूट गया। अपनी रणनीतिक दक्षता से आपने अपना दस्ता कमांडर को आतंकवादियों की भारी गोलीबारी के बीच से सफलतापूर्वक बाहर निकाला। पैराट्रूपर अमित कुमार जख्मी थे और आतंकवादियों की गोली से मृत्यु को प्राप्त हुए। अपने दूसरे साथी को गंभीर खतरे में देखते हुए आपने हिम्मत दिखाते हुए एक आतंकवादी को एकदम नजदीक से सटीक राइफल गोलीबारी से मार गिराया। भाग रहे आतंकवादी पर हथगोला फेंककर उसे बुरी तरह से घायल कर दिया। Paratrooper Sonam Tshering Tamang ने एक कट्टर आतंकवादी को गिराने और एक अन्य को जख्मी करने और सूबेदार संजीव कुमार को सुरक्षा पूर्वक बाहर निकालने में अत्यंत साहस और जबरदस्त वीरता का परिचय दिया। इस प्रकार आप अत्यधिक प्रतिकूल परिस्थितियों में बड़ी वीरता से लड़े, जहां उनके दस्ते के अन्य सदस्य कार्रवाई में शहीद हो गए। Paratrooper Sonam Tshering Tamang.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें। अगर आप हमारी वीडियो को Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो और लाइक करना ना भूलें।